Hello friends, welcome and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ saaree reuse idea, जो मैं मोस्टली लेके आती रहती हूँ। तो उसमें से हमने क्या किया, आज हमने frock suit रेडी किया है। ये हमारा पूरा मेज़रमेंट है, आप ध्यान से देख लीजिए। ये हमारी साड़ी है, इसके नीचे बॉर्डर था, जयपुरी में साड़ी थी। अब हमने इसका कटिंग स्टार्ट कर दी। कटिंग के लिए जो मैंने इसके इनर के लिए कपड़ा यूज़ करा है वो मैंने शैंटून लिया है। और कटिंग की वीडियो ऑलरेडी मैंने काफ़ी बार आपको दिखा दी है, इस वजह से मैं इसको प्रॉपर तरीके से आपको नहीं बता रही हूँ। और हम पहले इसकी कोटी कट कर लेंगे। कोटी वही फुल लेंथ प्लस वन करके हम इसको कट कर लेंगे, बाकी पूरा मेज़रमेंट हमारा वही रहेगा। इसके बाद हम इसके नीचे वाला पार्ट कट करेंगे। जितनी भी हमारी कोटी है उसको माइनस करके जो हमारी फुल लेंथ है हम उसका पार्ट की लंबाई रखेंगे और उसमें वन इंच प्लस कर लेंगे, क्योंकि नीचे से ही हमारा और नीचे से हमारा फोल्ड ही होगा, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। इसको साइड से कट कर लेंगे क्योंकि डबल फोल्ड था। से हमने अपना कपड़ा भी कट कर लिया था साड़ी का और हमने स्लीव्स कट कर लिए। नॉर्मल है, कोटी को हम गले से बना देंगे अपना। हम इसका फ्रंट नेक में साढ़े छः रख रही हूँ। और जैसे मैंने आपको पूरा मेज़रमेंट ऑलरेडी और वीडियो में बता रखा है, इसलिए मैं इसको प्रॉपर तरीके से नहीं बता रही हूँ। आप इस तरीके से इसको कट कर लेंगे और इसमें चाहे तो आप डिज़ाइन भी करा सकते हैं, बट मैं इसमें और डिज़ाइन ऐड नहीं कर रही हूँ। मैं सिंपल इसमें लेस ऐड करूँगी। और आप चाहें तो अपने साड़ी में इस तरीके का बना सकते हैं, या फिर फ्रिल बाय फ्रिल जो होता है साड़ी का वो बना सकते हैं, या फिर आप पैंट सूट भी नॉर्मल बना सकते हैं। इस तरीके की साड़ियों से हम बहुत सारे डिज़ाइन बना सकते हैं, बट मेरे कस्टमर की डिमांड यही थी कि उनको frock suit चाहिए, तो मैं इसलिए इसका frock suit ही डिज़ाइन कर रही हूँ, वरना मेरा इसमें मन था पैंट सूट बनाने का, बट कस्टमर के डिमांड के अकॉर्डिंग हमें थोड़ा चलना पड़ता है। और आते हैं अपनी वीडियो पे। तो इस तरीके से हमने अपना पूरा नेक रेडी कर लिया है। इसी मेथड से हम अपना बैक साइड भी रेडी कर लेंगे कोटी का। और देखिए मैंने रेडी करके ऑलरेडी रख लिया है। इसमें हम ज्वाइन करेंगे अपने कंधों को। हमेशा जो भी आप गले ज्वाइन करते हैं वो ऐसे ही करें, एक साइड से आप प्रॉपर गला बना लें, दूसरी साइड से इस तरीके से रख के इसको फोल्ड कर लें, ताकि हमारे इसमें क्या होता है इस साइड हमारी फिनिशिंग आ जाती है। वरना कई बार आपने देखा होगा गले जोड़ते टाइम बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आती है, गले ऊपर नीचे निकले होते हैं, तो इस इसमें ही बिल्कुल फिनिशिंग से हमारा गला पूरा सेट हो जाता है। फिर उसको फोल्ड करके हम कर लेते हैं और अब हम इतने सिलाई लगा लेंगे अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग। और हमेशा ध्यान रहे जो भी हमारे frock suit होते हैं उसकी जो हमारी कमर होती है, अगर आपकी कमर ट्वेंटी नाइन आ रही है तो आप उसको थर्टी का ही रेडी करें, क्योंकि अगर वो हम ज़्यादा फिटिंग कर देंगे ना तो पहनने और उतरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। आप इसको ठीक करने के लिए एक चीज़ यूज़ कर सकते हैं। पीछे आप प्लास्टिक यूज़ कर सकते हैं, खाली बैक साइड में थोड़ी सी या फिर साइड साइड में थोड़ी सी, उससे क्या होगा आपकी कमर की फिटिंग भी हो जाएगी और हमें बहुत आसानी से वो उतरने और चढ़ने में आसानी भी हो जाएगी। फिर हम इसमें गैदर्स बनाएँगे इस तरीके से और ये हमारा फुल लुक है। इसको मैंने प्रॉपर तरीके से वीडियो को नहीं दिखाया बट होप सो आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ऐसी ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं ऐसे ही रीयूज़ आइडियाज़ पे लाती रहती हूँ। And thank you for watching.